एक छोटे से गांव में एक समय की बात है। ये गांव बहुत ही खूबसूरत और शान्तिपूर्ण था। लोग यहां के जीवन से बहुत खुश थे और सभी मेल जोल और एक दूसरे की मदद में आपस में बड़ी खुशिया मनाते थे। लेकिन इस गांव में एक चुरेल भ और बहादूर युवक ने तयारी की और उस चुरेल का पता लगाने का फैसला किया। वो चुरेल के पास पहुँचे और उसे जबरदस्ती वापस गांव लाए। चुरेल बहुत रोई और विनती करने लगी। फृपया मुझे छोड़ दो, मैं बदल गई हूँ, मैं अब अच्छी हूँ। युवकों ने उसे धीरे धीरे समझाया कि वो अब अच्छी बन गई है, लेकिन उसका विश्वास जीतना मुश्किल था। इसलिए वे उसे गांव में ले गए और उसे अपने घर में रखने की इजाजत दी। जैसे जैसे वक्त बिता, लोग चुरेल मे बदलती धीरे धीरे विश्वास करने लगे। चुरेल अपनी गलती से सीख गई थी और वो अब दूसरों की मदद करने के लिए तैयार थी। वो लोगों की मदद करने लगी, उनके लिए खाना पकाने और उनकी सेवा करने में मदद करने लगी। लोग अपने गांव की च करने लगे और उसे आदर्श मानने लगे उसका नाम चुरेल से प्रेमा रखा गया और उसे अपना परिवार का हिस्सा समझा गया इस कहानी से सबक ये है कि हमेशा किसी को उनके दिखाए रास्ते पर नहीं देखना चाहिए कभी कभी लोग बदल जाते हैं और बहुत अच्छ को खूज सकते हैं